शांती संयम और अनुशाशन के राश्ते पर चल रहे देश व्यापी किसान आंदोलन की जीतते है ये दावा किया है पूरो मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष गुपिंदर सिंग हुडा ने किसान आंदोलन को पहले दिन से अपना समर्थन दे रहे हुडा ने इतने बड़े आंदोलन को शांदार और बहतरीन डंग से चलाने वाले किसान नेतरतव की प्रशंसा की है उन्होंने कहा कि तीन क्रिशी कानूनों के किलाब चल रहे किसान आंदोलन को दो महीने से ज्यादा समय बीच चुका है लोक तंतर में अनुशाशन और अहिंसा किसी भी आंदोलन का सबसे बड़ा हत्यार होते हैं जिसे किसान आंदोलन ने बखुवी समझा है लोकतंतर में इस रास्ते पर चल कर मुश्किल से मुश्की लक्षे हासिर किया जा सकता है उन्होंने सभी नागरिकों को कंतंतर दीवस की बधाई दी इस अफसर पर नेता प्रतिपक्ष बुपेंदर सिंग हुडा ने महान सवतंतरता सेनानियों देश की एकता अखंडता के लिए जीवन बलिदान करने वाले वीर सैनिकों को नमन भी किया आज ये दिन बड़ा हमारे लिए अभीमान का है बड़ा उसको खुशी से मनाना चाहिए तोई भी अगर आंदोलन काम्यान होना है तो अहिंसा सबसे बड़ी ताकत होती है और ये जो सार दिन से आंदोलन चल रहा है अहिंसक शांती और सहीम जो किसान ने दिखाया है ये उ प्रेटिकी हुई है लाखों की तादात में ट्रेक्टर इस प्रेड में हिस्सा ले रहे हैं ऐसे में सभी किसान प्रेड के दुरान सयम वरतें वहनों के बीच उची दूरी और अपनी सुरक्षा का पूरा ख्याल रखें प्रेड में कई गुना ज्यादा किसानों के शामिल होने की उमीद है जिससे इस प्रेड मार्च में एतिहासिक जन भागिदारी तय है ऐसे में प्रेड को संचालित करने के लिए विशेश वियावस्ताओं की जरूरत पड़ेगी जिसमें सभी को सहयोग करना चाहिए बुपेंदर सिंग उड़ा ने कहा कि अजाद भारत के इतिहास में ये पहला मोका है जब इतनी बड़ी ट्रेक्टर प्रेड होने जा रही है किसान आंदोलन में अब तक करीब 150 किसान अपनी जान कुर्बान कर चुके हैं लेकिन सरकार अब भी उनकी बात मानने को तयार नहीं है सरकार को समझना होगा कि ये सिर्फ किसानों का नहीं बलकि जन जन का आंदोलन बन चुका है मज़ूर कर्मचारी छोटा कारोबारी हर वर्ग इस अंदोलन में किसानों के साथ खड़ा है लोग जाती धरम, भाषा, शेत्र और राजनीती से उपर उठकर किसानों का समर्थन कर रहे हैं सरकार अंदोलन को जितना लंबा खींचेगी ये उतना ही बड़ा होता जाएगा इसलिए सरकार को जन भावनाओं का समान करते हुए तुरंत किसानों की मांगों को सविकार करना चाहिए हला बोल हरयाना